Differential equation exercise 9.1 को सॉल्व करेंगे। सॉल्व करने से पहले इसके बारे में कुछ जानते हैं। यहाँ पे जो दिया है क्वेश्चन, आपने बुक निकाल लीजिएगा। यहाँ दिया इस अवकल समीकरण में उपस्थित उच्च कोटि अवकलज d y by d x है, इसलिए इसकी कोटि एक, यह वाई डैश में बहुपद समीकरण है। ये d y by d x को अधिकतम घात एक, इसलिए इसका अवकलज समीकरण की घात एक होगी। जिसमें इसमें दिया है, इसको चिन्ह पहचानना है कि कौन सा बहुपद है और कौन सा बहुपद नहीं है। बहुपद होगा तो घात होगा, बहुपद नहीं रहेगा तो घात नहीं होगा। उसी में ये बहुपद है, ये भी बहुपद है। इसमें जो बहुपद है उसको पहचानना है, उसमें देखना घात है कि नहीं है, उसको पहचानना है। ये जैसे बहुपद नहीं है तो इसमें घात नहीं होगा, इसी को पहचानना है। और क्वेश्चन में चलते हैं, उसमें देखते हैं बहुपद कौन कौन सा है और उसके बाद घात और कोटि बताते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट दिया है d to power four y upon d x to power four plus sine y triple dash equal to zero. इसको बताइए कि ये बहुपद है कि नहीं है। तो ये बहुपद नहीं है, इसमें घात नहीं होगा लेकिन कोटि होगी। इसमें कोटि कितनी है, चार है, क्योंकि जो अवकल समीकरण में उपस्थित कोटि होती है वो अवकल ट्रिपल जो ट्रिपल डैश है, या ये इसको फोर डैश कर सकते हैं, वाई फोर डैश, जिसकी कोटि चार है। इसमें जो कोटि है ये चार है, अतः समीकरण की कोटि चार होगी, लेकिन इसमें जो बहुपद नहीं है तो इसलिए इसकी घात नहीं होगी। तो इसमें जो कोटि होगी, जो ये कोटि है, इसको हम ऐसे कर सकते हैं, हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, ये कोटि चार लिख सकते हैं इसे, plus sine y triple dash equal to zero. तो इसमें कोटि, जो कोटि है इसमें लिखेंगे कोटि चार है, परंतु यहाँ पे जो परंतु जो यहाँ पे घात है, घात लिख देंगे, घात परिभाषित परिभाषित नहीं है। यहाँ पे जो घात है परिभाषित नहीं है। क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो, y dash plus five y equal to zero. ये ये बहुपद है कि नहीं है? ये बहुपद है। तो इसमें एक घात भी दिया है और एक कोट भी है, तो इसमें घात और कोट एक एक है। तो यहाँ पे लिख सकते हैं इसका घात घात एक तथा कोट कोट भी एक है।
क्योंकि हम इसको ये बहुपद है इसलिए इसमें घात एक भी होगा कोट एक भी होगा, अतः हम इसको लिख ऐसे लिख सकते हैं। Question number third, question number third d s upon d t plus three x d two x upon d three two equal to zero. यह बहुपद है, इसलिए इसको देखिए इसमें जो दिया है उच्च कोटि का अवकलज जो दिया है d two s upon d two है, जिसका कोटि है, इसमें कोट कितना दिया है, ये कोट दो दिया है, कोट तो दो दिया है, तो इसका जो घात भी होगा तो यहाँ पे घात भी तो होगा, तो घात कितना दिया है, जो इसके ब्रैकेट के ऊपर घात रहेगा, इसके अंदर वाला इसके ऊपर ब्रैकेट के घात होगा उसको हम घात कहते हैं। तो घात कितना होगा एक, यानी घात एक ही है इस पे, इस पे घात कितना है एक ही है ना, इसका घात एक ही है, यानी कोटि दो और घात एक होगा। Question number four, question number four जो दिया है d two y upon d x square का whole square plus cos d y by d x equal to zero. इसमें देखिए जो अवकल समीकरण में उच्च कोटि है, जो अवकल समीकरण में उच्च कोटि है, यह जो उच्च कोटि है वो d two y upon d x square है, जिसकी कोटि, जिसकी कोटि कितना दिया है, जिसका कोटि यह दो दिया है, इसका कोटि दो है, अतः जो अवकल समीकरण की कोटि होगी वो दो होगी, परंतु इसमें जो दी गई ये d y by d x है, इसमें जो दी गई d y by d x, d y by d x जो दिया है वो वाई डैश है, जिसमें ये बहुपद, जिसमें क्या है बहुपद नहीं है, बहुपद नहीं है, अतः इसकी घात जो होगी परिभाषित नहीं होगी, तो इसलिए इसका सिर्फ क्या होगा कोटि, कोटि दो होगा, परंतु घात जो घात होगा वो परिभाषित, परिभाषित नहीं होगा, नहीं होगा, जो इसका घात होगा परिभाषित नहीं होगा, कोटि दो होगी। क्वेश्चन नंबर फाइव, इसमें देखिए जो d two y upon d x square equal to cos three x plus sine x दिया है, इसमें जो, जो अवकल समीकरण है, जिसमें जो अवकल समीकरण है यह उच्च कोटि की है, ये अवकल समीकरण उच्च कोटि की है, तो जो d two y d two y upon d x square है वो जिसकी कोटि कितनी है, जिसकी कोटि दो है, तथा इसका घात भी तो है, इसका घात भी एक ही है, तो यहाँ पर घात, घात भी कितना है एक है, अतः अवकल जो समीकरण है उसकी कोटि और घात, कोटि दो, यहाँ पर कोटि दो और घात एक होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स, ये जो अवकल समीकरण दिया है, जो अवकल समीकरण दिया है इसमें जो वाई ट्रिपल डैश है वह उसका कोटि है। जैसे इसको हम ऐसे लिख सकते हैं ना, जैसे d d cube y upon d x cube का whole square plus d square y upon d x square पर cube plus d y upon d x पर power four plus d y by d x पे five five equal to zero, ऐसे लिख सकते हैं। इसमें देखिए जो इसका घात है, जो इसका कोटि है, पहले कोट देखिए, इसका कोट कितना दिया है, इसका कोटि कोटि तीन दिया है और इसका घात, इसका घात, इसका जो घात है वो दो दिया है। तो इसका कोट जो अवकल समीकरण है इसका घात कोटि तीन तथा घात दो होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन पर चल, इस समीकरण में जो अवकल समीकरण दिया है, ये जो अवकल समीकरण है इसको भी पहले क्वेश्चन के जैसे बना लेंगे। जैसे इसको देखिए, हम इसको डी क्यू एक्स अपान जैसे d cube y upon d x cube का सिर्फ क्यू लिख सकते हैं, ऐसे ऐसे दिया है। इसे तो इसको भी लिख लेंगे। तो इसमें देखिए, इसमें जो कोट दिया है, जिस इस अवकल समीकरण का जो कोटि है, जो कोटि है इसका वो कितना दिया है, तीन दिया है, और इसका घात भी तो है, तो घात कितना दिया है, एक। अतः इसका अवकल समीकरण का जो कोटि होगा तीन, तीन होगा और घात एक होगा। क्वेश्चन नंबर एट पे चल, जो दिया गया समीकरण है इसमें उच्च कोटि का अवकलज, इस समीकरण में जो उच्च कोटि का अवकलज है वो कौन है, वाई डैश है। इसमें जो, जो उच्च, उच्च कोटि का अवकलज है वो कौन है, तो इसमें वाई डैश ही है। उच्च कोटि का अवकलज वाई डैश है, तो इसका कोट कितना होगा, इसका कोट एक ही होगा। जो इसका अवकलज है इसका कोटि, कोट कितना होगा, एक ही होगा, तो इसका घात भी तो एक ही होगा, घात भी एक ही होगा, यानी कोटि एक घात एक। क्वेश्चन नंबर नाइन, ये जो दिया गया अवकलज है, जो दिया गया अवकलज है इसमें जो उच्च कोटि का, उच्च कोटि का अवकलज है वो कौन सा है, वाई डबल डैश है, यानी इसका जो उच्च कोटि है, जो उच्च कोटि का अवकलज है वो कौन सा है, तो ये वाई डबल डैश वाला है। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं d two y upon d x square, इसका घात एक, ऐसे लिख सकते हैं। देखिए इसका जो कोटि होगा, इसका जो कोटि होगा वो दो होगा तथा इसका जो घात होगा वो एक होगा। तो यहाँ पर हम लिख देंगे कोटि दो तथा घात एक होगा। क्वेश्चन नंबर टेन को देखते हैं। ये जो अवकल समीकरण दिया हुआ है इसमें उच्च कोटि का अवकलज, इसमें जो उच्च कोटि का अवकलज है, उच्च कोटि का अवकलज है वो क्या है, वाई डबल डैश वाला है। कौन सा है, वाई डबल डैश वाला है। तो इसमें जो यह जो वाई ये वाला वाई डैश तथा वाई डबल डैश वाले हैं, जो वाई डैश तथा वाई डैश डबल डैश में क्या है, बहुपदी हैं, बहुपदी हैं, ये जो है बहुपदी हैं। अतः जो इसका जो इसका अवकल समीकरण की कोटि होगी, जो अवकल समीकरण की कोटि है वो कितनी है, कितने है, दो है। तो कोटि इसमें दो है तो इसका घात भी कितना होगा, इसका घात एक होगा। अतः इस अवकल समीकरण का अवकल समीकरण का कोटि दो तथा घात एक होगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन अपने पास बुक निकाल लीजिएगा। इसमें पूछा है कि जो अवकल समीकरण है, जो ये अवकल समीकरण दिया है, इसकी घात बताना है, कोटि नहीं सिर्फ घात बताना है। तो इसमें जो दिया है उच्च कोटि का, जो उच्च कोटि का है, उच्च कोटि का जो अवकलज है वो कौन सा है, d two y upon d x square cube. ये उच्च कोटि का अवकलज है। जो d two y upon d x square cube दिया है वो उच्च कोटि का अवकलज है। लेकिन जो इसमें, लेकिन जो इसमें ये वाला पद sine d y by d x दिया है, जो d y by d x दिया है वो क्या है, बहुपदी, बहुपदी नहीं है, बहुपदी नहीं है। अतः इसमें जो घात होगा वो घात नहीं होगा। अतः इसमें, अतः इसमें घात नहीं होगा। तो इसमें जो ऑप्शन दिया है इलेवेंथ में, ऑप्शन नंबर डी राइट होगा, जो दिया है इनमें से कोई नहीं है। Question number twelve, question number twelve में पूछा है जो अवकल समीकरण है उसकी, जो ये अवकल समीकरण है इसकी क्या कहता है, कोटि पूछा है। इसमें देखिए जो उच्च कोटि का है, इसमें जो उच्च कोटि का अवकलज है कौन सा है, इसमें D two Y upon D X square है। जो उच्च उच्च कोटि का अवकलज है वो D two Y upon D X square है। तो अतः इसमें जो जो अवकलज का जो समीकरण की कोटि होगी, जो अवकलज समीकरण की कोटि होगी कितनी होगी, इसमें कोटि कितनी दी है, दो, तो इसकी जो कोटि होगी वो दो होगी। तो कोट पूछा है, यानी इसमें option number A, option number A is right. तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा।